2 देखते हैं, 2 नंबर में देखों क्या दिया है, 3X प्लस 2Y, प्लस का 25 इकोल टो 0, और दूसरा दिया हुए है, 2X प्लस Y, प्लस का 10 इकोल टो 0, तो यहाँ पे A1 हो जाएगा 3, B1 हो जाएगा 2, C1 हो जाएगा 25, A2 हो जाएगा यहाँ पे 2, B2 हो जाएगा 1, और C2 हो जाएगा आपका 10, चलिए पर यहाँ पर लिखेंगे X, यहाँ Y, और यहाँ पर आपका 1, ठीक है, कॉंसर्ट इसी तरफ है, कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ पर होगा आपका B, C, यानि B1, C1, B2, C2, C1, C1, A1, C2, A2, A, A, B, यानि A1, B1, और A2, B2, चलिए अब यहाँ पर हम लोग वैलूज को रखते हैं, तो क्या हो जाएगा यहाँ पर रखेंगे तो, एक्स बाई में, 2, 25, 1, 10, वाई बाई में, 25, 3, 10, 2, यह नहीं रख देंगे, C1, A1, A2, C2, A2 को, चलिए अब इसके बाद, 1 बाई में, 3, 2, 2, 1, चलिए अब इसके बाद, सॉल्व करते हैं, तो, एक्स बाई में, 20, मैनस का 25, वाई बाई में, 50, मैनस का 30, 1 बाई में, 3, मैनस का 4, देखिया, चलिए अब इसके बाद देखिए, x by minus का 5 y by 20 और 1 by minus 1 x by minus 5 equal to में यहां हो जाएगा यह minus 1 सिर्फ लिख सकते हैं और y by 20 equal to में minus का 1 x equal to में 5 आजाएगा और y equal to में minus का 20 समझ गये कोई दिक्कत नहीं है